हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से Teacher's Solution पर। फ्रेंड्स, UP BEd ENTRANCE EXAM में आपके REASONING के सेक्शन में टोटल 50 क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछे जाने हैं। तो फ्रेंड्स, हम आज इसी के रिलेटेड वीडियो में बात करेंगे। और फ्रेंड्स, हम आज जो आपके UP BEd 2019 में आपके REASONING के क्वेश्चन आए थे उसको ही डिस्कस करने वाले हैं। फ्रेंड्स, हम 50 में से आज आपके 25 क्वेश्चन फ्रेंड्स REASONING के डिस्कस करेंगे, जो कि आपका पार्ट 1 रहने वाला है। और फ्रेंड्स, कल हम पार्ट 2 आपका नेक्स्ट 25 क्वेश्चन आपके डिस्कस करेंगे REASONING के, जो कि आपका पार्ट 2 होगा। तो टोटल आपके 50 क्वेश्चन फ्रेंड्स हो जाएँगे। तो आज हम देखेंगे कि REASONING का लेवल क्या रहता है बीएड के UP BEd ENTRANCE EXAM में। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और UP BEd ENTRANCE EXAM देने वाले हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये, ये जो चैनल है Teacher's Solution, ये हमने UP BEd जो क-, के बच्चे हैं उनके लिए ही स्पेशल बनाया है। और फ्रेंड्स, अगर आप बीएड फर्स्ट ईयर में भी हैं और या फिर आप बीएड सेकंड ईयर में भी हैं, तब भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज क्योंकि हम क्या करने वाले हैं, बीएड फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के एग्जाम सॉल्यूशन भी हम इस चैनल पर फ्रेंड्स कराएँगे और करा रहे हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप यूपी टेट की भी तैयारी कर रहे हैं, यूपी टेट या CTET या KVS की भी आप फ्रेंड्स तैयारी कर रहे हैं, तो तब भी आप हमारे चैनल को फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज ये टीचर का सॉल्यूशन है और यहाँ पर ओनली टीचर्स से रिलेटेड जो भी आपके एग्ज़ाम हैं उनका सबका सॉल्यूशन कराने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बात करते हैं REASONING की, जो कि आज की वीडियो है। चलिए वीडियो को स्टार्ट किया। तो चलिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 1 की हम बात करते हैं। आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आ चुका है। देखिए फ्रेंड्स, देखते हैं कि क्या करना है। एक संख्या सही नहीं है। देखिए फ्रेंड्स, ये जो सीरीज़ है आपको इसमें से एक रॉन्ग, इस सीरीज़ में एक रॉन्ग नंबर बीच में कहीं ना कहीं है, तो हमको बताना है कि वह कौन सा रॉन्ग नंबर है। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं कि ऐसे क्वेश्चन को कैसे सोल्व किया जाता है एग्जाम में। देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि हम बात करते हैं, आपकी सीरीज़ है 2 6 18 32 50 72 और 98। देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं गैप देखता हूँ बीच में तो फ्रेंड्स आपको दिख रहा है कि 26 का फ्रेंड्स गैप है इनके बीच में, 72 और 98 के बीच। फ्रेंड्स 50 और 72 के बीच गैप की बात की जाए तो आपको 22 का गैप फ्रेंड्स देखने को मिलता है। फ्रेंड्स अगर 50 और 32 के बीच की गैप की बात की जाए तो आपको 18 का गैप फ्रेंड्स देखने को मिलता है। और अगर फ्रेंड्स मैं 18 और 32 के बीच की गैप की बात करूं, यानी कि अगर मैं इनको घटाऊं संख्या को, तो आपको 14 का गैप फ्रेंड्स देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख रहे हैं कि जो सब में गैप है वो 4 4 का आपको दिख रहा है, यानी कि 22 प्लस 4 यानी कि 26 हो गया, और 18 प्लस 4 यानी कि क्या हो गया, 22 हो गया। तो 14 प्लस 4 क्या हो गया फ्रेंड्स, 18 हो गया। यानी कि आपको दिख रहा है कि इक्वल इक्वल 4 का गैप रखना है। तो फ्रेंड्स अगर मैं 4 का गैप रखता हूँ, यानी कि चौ-, 4 प्लस करके किसी संख्या में 14 आना चाहिए, तो यहाँ पे क्या होगा फ्रेंड्स, 10 होना चाहिए फ्रेंड्स, है ना। तो 10 में अगर मैं 4 प्लस करता हूँ तो 14 आएगा फ्रेंड्स, है ना। और यहाँ पे अगर मैं 4 प्लस करूँ तो यहाँ पे फ्रेंड्स क्या आना चाहिए आपका, 6 आना चाहिए, है ना।
तो आपका छः आना चाहिए, छः में चार प्लस करेंगे तो आपका दस हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स क्या है, अब हम यहाँ पे देखेंगे फ्रेंड्स कि ये जो संख्या है ये गलत है फ्रेंड्स, है ना, क्योंकि अगर देखिए मैं क्या करता हूँ, देखो अगर मैं चौदह चौदह प्लस अट्ठारह करता हूँ तो फ्रेंड्स बत्तीस आ रहा है, है ना। अगर मैं अट्ठारह और प्लस बत्तीस करता हूँ तो मेरा पचास आ रहा है, और अगर मैं बाईस बाईस प्लस पचास करता हूँ तो फ्रेंड्स बहत्तर मेरा आ रहा है, और छब्बीस प्लस बहत्तर करता हूँ तो अट्ठानवे मेरा आ रहा है। तो फ्रेंड्स अगर मैं देखूँ कि दस प्लस अगर मैं छः करता हूँ तो मेरा क्या बन रहा है सोलह, लेकिन मुझे करना क्या है अट्ठारह, अट्ठारह मेरा आना चाहिए। तो फ्रेंड्स मैं क्या करूँगा यहाँ पे आठ रखूँगा, यानी कि दस प्लस आठ मेरा अट्ठारह बनता है। तो यानी कि संख्या जो थी यहाँ पे छः मेरी रॉन्ग है, यानी कि यहाँ पे आना चाहिए क्या आठ आना चाहिए, यानी कि संख्या जो छः है वो रॉन्ग है, यहाँ पे आठ आना चाहिए फ्रेंड्स, है ना। ऐसे आपको पता करना है। तो चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है फ्रेंड्स। राइट आंसर है आपका ए, यानी कि सिक्स, यानी कि छः की जगह वहाँ पर आठ आना चाहिए था। बढ़ते हैं आगे next question, question number two की फ्रेंड्स हम बात करते हैं। देखिए फिर से एक और सीरीज है जिसमें आपको रॉन्ग नंबर बताना है। देखिए फ्रेंड्स आइए देखते हैं लॉजिक। देखिए अगर मैं पहली संख्या की फ्रेंड्स बात करता हूँ तो आप देखते हैं पहली संख्या हमारी पाँच चार एक, यानी कि पाँच सौ इकतालीस। फ्रेंड्स देखिए आप देख सकते हैं कि क्या लॉजिक चल रहा है। अगर हम देखते हैं कि लास्ट की टू संख्या, अगर मैं लास्ट की टू संख्या प्लस करता हूँ फ्रेंड्स तो हमें फर्स्ट संख्या प्राप्त होती है, यानी कि पाँच। हमको क्या मिला पाँच। नेक्स्ट, नेक्स्ट की बात करूँ, यानी कि पाँच सौ चौदह में अगर मैं देखता हूँ फ्रेंड्स, यानी कि लास्ट के अगर मैं टू नंबर को प्लस करता हूँ तो मुझको फर्स्ट नंबर फिर से मिलता है, यानी कि पाँच मिलता है। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूँ तीन सौ बारह की, तो लास्ट के अगर उसके दो अंकों को मैं जोड़ता हूँ तो मुझे फर्स्ट अंक मिलता है, यानी कि तीन मिलता है। देखिए मिल गया ना तीन, तो ऐसे मिलता है। अगर मैं नेक्स्ट की बात करता हूँ, यानी कि चार और तीन को मैं प्लस करूँ तो मुझे क्या मिलता है सात फ्रेंड्स, है ना। तो ऐसे ही और पाँच और चार को प्लस करता हूँ तो मुझे क्या मिलता है नौ मिलता है, जो कि बिल्कुल राइट है। और यहाँ पे अगर मैं प्लस करूँ फ्रेंड्स छः और एक को तो मुझे सात मिलता है, और मिलना क्या चाहिए था आठ, यानी कि ये, ये, ये नंबर क्या है रॉन्ग है। तो हमारा राइट आंसर क्या हुआ फ्रेंड्स आठ सौ सोलह। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं राइट आंसर क्या है। राइट आंसर है आपका सी, यानी कि आठ सौ सोलह। तो चलिए फ्रेंड्स ये था आपका रॉन्ग नंबर सीरीज़ का लेवल, जो कि बीएड के एग्जाम के REASONING सेक्शन में फ्रेंड्स पूछा जाता है। इतना हार्ड नहीं है, काफ़ी सिंपल रहता है REASONING का सेक्शन। तो आपको फिफ्टी टू फिफ्टी क्वेश्चन वहाँ पे फ्रेंड्स करके आने हैं REASONING के, है ना। काफ़ी ईजी रहता है, तभी आपके अच्छे नंबर आएंगे, तभी आपको फ्रेंड्स कॉलेज भी अच्छा मिलेगा, और अगर आपके अच्छे नंबर आएंगे तो। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है। तो चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं, देखते हैं कि आपको क्या दिखा गया है कि S R P Q ratio O N L M समानुपात के जे एच आई अनुपात क्वेश्चन मार्क। देखिए फ्रेंड्स इसमें लॉजिक बताना है कि क्या चल रहा है। देखिए आइए लॉजिक ढूंढते हैं। फर्स्ट वर्ड क्या है हमारा एस आर पी क्यू, है ना फ्रेंड्स। तो हम देखते हैं ratio O N L M. देखिए फ्रेंड्स, देखिए मैं इसकी फर्स्ट वर्ड की बात करूं फ्रेंड्स, अगर मैं इसकी फर्स्ट वर्ड की बात करता हूं और इसके फर्स्ट वर्ड की बात करता हूं तो आप देखते हैं कि इनके बीच किस कितने का गैप है, यानी कि चार का, माइनस चार, है ना। अगर मैं एस से ओ की तरफ जाता हूँ यानी कि उल्टा जा रहे हैं तो माइनस चार कम हो रहा है, है ना फ्रेंड्स। और अगर आर से एन की बात करता हूँ तब भी माइनस चार का गैप फ्रेंड्स दिखाई दे रहा है। और अगर मैं पी से एल की बात करता हूँ तब भी आपको माइनस चार का गैप दिखाई दे रहा है, और क्यू से एम की बात करता हूँ तब भी आपको माइनस चार का गैप फ्रेंड्स दिखाई दे रहा है। तो ऐसे माइनस चार हमको नेक्स्ट जो हमारा वर्ड है के जे एच आई में फ्रेंड्स ढूंढना है। तो के जे और एच आई में हम फ्रेंड्स ढूंढेंगे यहाँ पे क्या आएगा, तो देखते हैं। अब हम इसको कैसे जल्दी करेंगे फ्रेंड्स, है ना, ये आपको पता होना चाहिए। देखो ढूंढ तो सभी लेंगे, है ना, तो आपको जल्दी कैसे करना है ये आपको देखना है। हम एकदम से ऑप्शन पे नज़र डालते हैं। देखिए हम ऑप्शन पे ऑप्शन पे नज़र डालेंगे तो जी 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 आपको सब में दिखाई देगा, है ना। तो जी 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 फर्स्ट में आपका है, यानी कि आपका जी तो यहाँ पे आना ही है, है ना। बात करते हैं एफ, देखो आपका क्या आ रहा है एफ एफ एफ, तीन में आपका एफ आ रहा है और आप एक में आपका डिफरेंट आ रहा है, यानी कि जो एक में डिफरेंट होगा वो तो आपका ऑप्शन होगा ही नहीं, है ना। यानी कि जो दूसरे वर्ड में तीनों में आपका एफ आ रहा है, अब उन तीनों में से कोई ना कोई आंसर होगा, है ना। ये एक है तरीका, है ना, ऐसा आप जल्दी कर सकते हैं। लेकिन अगर क्योंकि ये बीएड का एग्जाम है तो इतना इसलिए ऐसे ही ऑप्शन कट जाएगा। अगर आपका कोई ज़्यादा हाई लेवल का यानी कि एस एस सी सी वगैरह का एग्जाम हुआ तब उसमें आपको चारों चेक करने पड़ते हैं, है ना। तो ये आप एकदम से काट सकते हैं क्योंकि तीनों में एफ आ रहा है तो आपका एक ऑप्शन तो खत्म हो गया। बात करते हैं नेक्स्ट की। नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो डी ई डी, देखिए फ्रेंड डी ई डी यानी कि इसमें भी डी आ रहा है, इसमें भी डी आ रहा है, हमें नहीं पता कौन सा हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है। अब बात करते हैं लास्ट वर्ड की, यानी कि सी डी ई। देखो लास्ट वर्ड जो है वो तीनों में डिफरेंस है, तो हम सीधा लास्ट वर्ड को ही चेक करेंगे, है ना। जो लास्ट वर्ड है वो तीनों में डिफरेंट है, तो हम सीधा लास्ट वर्ड को ही चेक करेंगे और सीधा उसको चेक करके आंसर हम मार देंगे। देखो हमारा चार का गैप आना चाहिए, है ना, चार का गैप यानी कि लास्ट वर्ड में आना चाहिए। तो E E F G H I, है ना, तो E F G H I, तो यहाँ पे आई से क्या है, चार का गैप आ रहा है ई का, यानी कि लास्ट में क्या होगा फ्रेंड्स हमारा ई आएगा, है ना। तो लास्ट में ई किसके है, ऑप्शन नंबर डी के। तो ये मेरा राइट आंसर हुआ। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं राइट आंसर क्या है। देखिए राइट आंसर है आपका डी, है ना, जी एफ डी ई आपका राइट आंसर रहने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर की हम बात करते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपको फिर से एक और सीरीज दिखाई दी, एक और सीरीज, अब हमें वो बताना है रिलेशन क्या रहने वाला है, है ना। देखिए आपको एक सीरीज दिखाई दे रही है ग्यारह अनुपात एक सौ अस्सी अनुपात एक सौ दस, फिर आपका बीच में समानुपात, फिर पंद्रह अनुपात दो सौ पच्चीस अनुपात दो सौ दस और बीच में समानुपात। तो ऐसा ही बताना है कि इस रिलेशन में इनमें से कौन सा होगा, ऐसे ही। तो चलिए फ्रेंड्स ये बात करते हैं सॉल्यूशन की। देखिए फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हैं पहले पहले की अगर मैं बात करता हूँ तो आपको क्या दिख रहा है, ग्यारह, ग्यारह गुणा ग्यारह, तो आपको ग्यारह गुणा ग्यारह क्या हो रहा है, एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस हो रहा है। और अगर मैं बात करता हूँ फिर से इसकी तो ग्यारह गुणा एक सौ दस, तो क्या हो रहा है, है ना, ग्यारह गुणा दस यानी कि एक सौ दस हो रहा है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इसकी, तो क्या हो रहा है, पंद्रह गुणा पंद्रह दो सौ पच्चीस, पंद्रह गुणा पंद्रह यानी कि पंद्रह का स्क्वायर क्या हो गया, दो सौ पच्चीस हो गया फ्रेंड्स, है ना। अब बात करते हैं पंद्रह और इसकी, तो पंद्रह गुना एक कम चलना है। देखिए जैसे यहाँ से हम ग्यारह से एक कम चले थे ना, तो ऐसे ही पंद्रह से एक कम चौदह, तो पंद्रह से एक कम चौदह फ्रेंड्स क्या हो गया, दो सौ दस हो गया, है ना फ्रेंड्स। अब ऐसे ही बात करते हैं कि यहाँ पे कौन कौन से होंगे। देखो आप जैसे कि देख सकते हैं, अगर मैं इसकी ऑप्शन की बात करूँ तो इसके सोलह का स्क्वायर क्या आएगा, सोलह सोलह यानी कि सोलह का स्क्वायर यानी कि छः चंग छत्तीस यानी कि लास्ट में छः आएगा, ये तो छः है नहीं पाँच है ना, तो गलत हो गया। सात का स्क्वायर यानी कि सात सत्तो सत्तो उनचास, नाइन आएगा लास्ट में, जो यहाँ पे एट है तो ये भी गलत खत्म हो गया, है ना। देखिए ये आप देख सकते हैं नौ का स्क्वायर नौ नौ वो नौ गुना नौ इक्यासी हो गया, है ना, और नौ से एक कम नौ अट्ठे बहत्तर यानी कि सत्तर, ये लेकिन ये क्या रहा है सत्तर, ये भी गलत हो गया, नौ अट्ठे बहत्तर आना चाहिए था। अब बात करते हैं डी की। देखिए डी अट्ठारह का, अट्ठारह गुना अट्ठारह फ्रेंड्स आपका क्या हो गया स्क्वायर तीन सौ चौबीस, है ना, और अट्ठारह गुना सत्रह क्या हो गया आपका, ये रहा तीन सौ छः, तो आपका आंसर क्या हुआ बी, है ना फ्रेंड्स। आज से आपको पता करना है। तो चलिए देखते हैं राइट आंसर। राइट आंसर है हमारा बी, अट्ठारह गुना अट्ठारह तीन सौ चौबीस और अट्ठारह गुना सत्रह तीन सौ नौ। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव फ्रेंड्स आपको देखना है और ऐसे ही आपको रिलेशन बताना है। देखिए जैसे आपको दिख रहा है कि स्वप्न का जो संबंध है वो वास्तविकता से है, है ना, यानी कि जैसे स्वप्न है, यानी कि स्वप्न में क्या होता है, इंसान सोया रहता है, तो क्या कह रहा है कि वास्तविकता में आओ, यानी कि उसका ये क्या है, स्वप्न का अपोजिट है, है ना। तो ऐसे ही हमें तर्कसंगत का अपोजिट बताना है, है ना। तर्कसंगत यानी कि सुझाव से मतलब वो निर्णय लेने वाला है ना। तो इसका अपोजिट फ्रेंड्स क्या रहने वाला है। देखिए अगर हम वो मैं बात करूँ इसकी ऑप्शन की, तर्कसंगत का अपोजिट की बात करते हैं तो समझदार, यानी कि तर्कसंगत का मतलब समझदार हो सकता है, बिल्कुल सिनोनियम है, यथार्थ यथार्थता भी हो सकता है और न्याय सिद्ध भी हो सकता है ना। तो तर्कसंगत का ये जो सारे सिनोनियम है, लेकिन हमें बताना क्या एंटोनिम, यानी कि हमको विलोम बताना है, जो कि है मिथ्या, यानी कि तर्कसंगत का जो अपोजिट आएगा यहाँ पे मिथ्या आएगा। तो आपका राइट आंसर है ए। आइए बात करते हैं आंसर की, तो आंसर आपका A. Next question, question number six की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स की फ्रेंड्स हम बात करते हैं, इसमें भी आपको क्या बताना है, तीन में से एक अलग है, यानी कि इन चार में से कोई एक अलग है वो आपको बताना है। देखिए आप फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं, खेल का मैदान, है ना। खेल क्या मैदान में आप क्या करते हैं, खेलते हैं ना फ्रेंड्स। और या क्या करते हैं वो सिनेमा, सिनेमा में क्या होती है, आप क्या देखते हैं, स्क्रीन देखते हैं, वहाँ पे पिक्चर मूवीज़ देखते हैं ना। और मंच पे क्या, मंच पे क्या होता है, नाटक होता है या डांस होता है, कुछ भी होता है ना। तो यहाँ पे हम कुछ भी कुछ भी क्रियाएँ कर रहे होते हैं, लेकिन रबड़ पर आप कोई क्रिया नहीं कर रहे हैं ना, रबड़ रबड़ से आप मिटा रहे हैं ना कि उस पर कोई क्रिया कर रहे हैं। और यहाँ पे आप मैदान में खेल रहे हैं, मंच पर आप डांस कर रहे हैं, नाटक कर रहे हैं और स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, लेकिन रबड़ पर आप कुछ नहीं कर रहे, रबड़ से कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो अलग हुआ वही आंसर हुआ डी, यानी कि रबड़ और मिटाना यहाँ पर अलग है, है ना फ्रेंड्स। आइए आंसर जानते हैं।
आंसर है आपका डी, यानी कि मिटाना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, next question, question number seven की हम बात करते हैं। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं, इसमें से भी कोई भी एक अलग है, आइए जानते हैं कैसे। देखिए फ्रेंड्स अगर बात करें फर्स्ट ऑप्शन की, फर्स्ट ऑप्शन की अगर मैं बात करता हूँ तो आप देख सकते हैं बत्तीस को हम कैसे लिखेंगे, तीन प्लस दो क्या हो रहा है फ्रेंड्स, पाँच हो रहा है। और इसको फोर्टी वन को कैसे लिख सकते हैं, चार प्लस एक, यानी कि ये भी क्या हो रहा है, पाँच हो रहा है। ऑप्शन बी की फ्रेंड्स अगर मैं बात करूँ तो क्या हो रहा है, छः प्लस दो क्या बन गया आठ, और चार प्लस चार फ्रेंड्स क्या बन गया आपका, आठ बन गया, है ना। बात करते हैं ऑप्शन नंबर सिक्स की, सी की, यानी कि फोर प्लस सिक्स आपका क्या बन गया फ्रेंड्स, टेन, और टू प्लस एट भी आपका क्या बन गया फ्रेंड्स, टेन, है ना। अब बात करते हैं ऑप्शन डी की, यानी कि थ्री प्लस थ्री आपका क्या बन गया फ्रेंड्स, सिक्स, और फाइव प्लस सिक्स आपका फ्रेंड्स क्या बन गया, इलेवन, यानी कि ये ही अलग है। यहाँ पे सब आठ आठ पाँच पाँच दस दस आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे एक बार छः आया एक बार ग्यारह आया, तो आप, आप हमारा आंसर क्या हुआ, हमारा आंसर हुआ ऑप्शन नंबर डी थर्टी थ्री और फिफ्टी सिक्स। आइए आंसर जानते हैं, तो आंसर है हमारा डी थर्टी थ्री और फिफ्टी सिक्स। तो काफ़ी ईजी लेवल रहता है REASONING का बीएड में, आप बड़े इजी से फ्रेंड्स कर लेंगे। आइए next question, question number eight की हम बात करते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, चलिए देखते हैं। पी एम, एम पी का पुत्र है, चलिए बनाते हैं इसको, डायग्राम आपको बनाना है। एम पी का पुत्र है, यानी कि पी, पी का पुत्र है यानी कि एम, है ना। एम को जो भी छोटा होता है उसको फ्रेंड्स नीचे बनाते चले जाते हैं। पुत्र है तो हमने क्या लगा दिया, प्लस का चिन्ह, है ना, यानी कि मेल पे हम प्लस का लगाएंगे और फीमेल होगा तो माइनस का लगाएंगे, है ना। तो एम क्या है, पी का पुत्र है, हमें पी नहीं पता है मेल है या फीमेल है ना। आगे बात करते हैं, क्यू पोती है ओ की, यानी कि ओ की पोती है क्यू, तो ओ की पोती है कौन, क्यू, पोती है तो कौन है, फीमेल है, तो हमने क्या लगा दिया फ्रेंड्स, माइनस लगा दिया। जो पी का पति है, देखिए फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा समझने वाली बात है ये, अगर आप REASONING के क्वेश्चन हिंदी में कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए जो, तो आपको पता होना चाहिए एक जो और एक पता होना चाहिए और, तो जो और और में क्या अंतर है, ये यही REASONING का सारा खेल है। जो इसको समझ गया वो REASONING का क्वेश्चन कर जाएगा। देखिए फ्रेंड्स आइए बात करते हैं जो और ओ की। देखिए आप इस, इस लाइन को पढ़िए कि क्यू पोती है ओ की जो कि पी का पति है। देखिए फ्रेंड्स इसमें बात हो रही है कि क्यू पोती है ओ की जो कि पी का पति है, यानी कि जो किसके लिए यूज़ हुआ है, जो यूज़ हुआ है फ्रेंड्स, जो फ्रेंड्स आपका यूज़ हुआ है ओ के लिए। अगर यहाँ पे ये होता कि क्यू पोती है ओ की और पी का पति है तो बात होती फ्रेंड्स क्यू की। अब जो है तो बात होगी पास वाले की, अगर आपका बीच में जो आ जाए तो यानी कि बात हो रही है पास वाले की, अगर आपका और आ जाए तो बात हो रही है आपके दूर वाले की, है ना फ्रेंड्स, ये आपको पता होना चाहिए। तो ऐसे ही ये लाइन आपकी इन्होंने बोली है कि क्यू पोती है ओ की जो पी का पति है, यानी कि कौन पी का पति है, ओ, यानी कि ओ पी का पति है, यानी कि ये कौन है, फिर मेल है, और ये पति किसका है, इसका, तो ये कौन है, फीमेल है, है ना फ्रेंड्स, ऐसा आपको पता करना है। अब आगे बढ़ते हैं, एम ओ से किस प्रकार संबंधित है, यानी कि एम ओ से किस प्रकार संबंधित। देखिए फ्रेंड्स ये इसका क्या हो गया, पुत्र हो गया, यानी कि इसकी मम्मी हो गई, ये माता हो गई इसकी, है ना, और ये इनका हस्बैंड है, और ये भी तो इनका पुत्र हुआ फिर, है ना, तो ये इसके पापा हो गए और ये इनका बेटा हो गया दोनों का, है ना। तो ये क्या हो गया, तो एम का ओ से क्या संबंध है, तो एम क्या है, पुत्र है ओ का, तो आपका आंसर ए, है ना। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं राइट आंसर। राइट आंसर आपका ए, यानी कि एम क्या है, ओ का पुत्र है। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन की फ्रेंड्स हम बात करते हैं। आइए, लड़कों की एक पंक्ति में अमर बाएँ से सातवां है। देखिए बाएँ से सातवां यानी कि लेफ्ट से सेवन, लेफ्ट से सेवन कौन है फ्रेंड्स, अमर, ठीक है। विवेक दाएँ से बारहवां है, और विवेक क्या है फ्रेंड्स, दाएँ से यानी कि राइट से बारहवां है। आइए आगे बढ़ते हैं। यदि वे अपना स्थान बदल लेते हैं तो अमर बाएँ से बाईस हो जाता है। देखिए अगर ये अपना चेंज कर ले वो सीट, तो अमर जो है ये अगर ये यहाँ पे आ जाए तो ये बाएँ से, तो ये बाएँ से क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, बाईसवां हो जाएगा, बाएँ से बाईसवां हो जाएगा। पंक्ति में कुल कितने लड़के हैं, तो आपको टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट बताने हैं। अब देखिए अमर यहाँ आ गया तो बाईसवां हो गया, तो बारह और बाईस कितना हो गया फ्रेंड्स, चार ये हो गया और दो और एक तीन, यानी कि चौंतीस तो टोटल हो गया, चौंतीस तो टोटल हो गया। लेकिन हमने क्या किया, अमर को दो बार काउंट किया है, तो चौंतीस में से हम माइनस वन कर देंगे फ्रेंड्स, तो हमारे टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने आ जाएँगे, थर्टी थ्री, यानी कि आपका राइट आंसर सी। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं राइट आंसर, राइट आंसर आपका सी यानी कि थर्टी थ्री। आगे बढ़ते हैं next question, question number ten की हम फ्रेंड्स हम बात करेंगे। आइए, वेरी इजी क्वेश्चन, एक नंबर आराम से फ्री का मान लीजिए, है ना। देखिए उस शब्द को चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता, यानी कि इन अक्षरों का प्रयोग करके, इन अक्षरों का प्रयोग करके इन चारों ऑप्शन में से कौन सा नहीं बन सकता वो हमें बताना है, है ना। तो चलिए हम देखिए कैसे ढूंढेंगे। देखो हम देखते हैं पहले वाला वर्ड देखते हैं इम्पैसिबली, अगर हम देखें, है ना, इम्पैशनेबल में से अगर हम ये देखें इम्पैसिबल, देखो आई है तो इसमें भी आई है, एम है यहाँ पे भी एम है, पी है पी है, ए है, एस दो बार है, यहाँ पे भी एस दो बार है ना, ए है, ये रहा ए बी बी एल ई है ना, तो बन सकता है ये वाला वर्ड, तो ये हमारा आंसर नहीं है। बी की बात करें तो यहाँ पे भी देखो आपको सारे पॉसिबल वर्ड यानी कि दो बार ऐसे, तो यहाँ पे भी दो बार ऐसा आपको देखने को मिल रहा है ना, आई है, बी है, एल है, यहाँ पे भी सब आपको देखने को मिल रहे हैं। फ्रेंड्स अगर मैं बात करूँ यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी की, देखो अगर आप देख रहे हैं एक वर्ड है इसमें वी, तो क्या आपको यहाँ पे वी देखने को मिल रहा है? गौर से देखिए क्या आपको इसमें वी है, वी देखने को मिला है? नहीं है ना, तो ये वाला वर्ड आप नहीं बना सकते इन, इन वर्ड से, है ना, मतलब इन कैरेक्टर से आप ये वाला वर्ड नहीं बना सकते, तो आपका आंसर हुआ सी, है ना। तो इम्पैसिव आप इनका यूज़ करके नहीं बना सकते। तो ये आपका आंसर हुआ सी। तो चलिए आंसर जानते हैं, तो आपका आंसर है सी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करते हैं। देखिए फ्रेंड, इसको क्या करना है, आपको क्रम में दर्शाना है, क्रम में दर्शाना है। देखिए फ्रेंड, सबसे पहले आप क्या करेंगे फ्रेंड्स, सबसे पहले हम किसी चीज़ का अवलोकन करते हैं ना। सबसे पहले हम किसी चीज़ का अवलोकन करेंगे, है ना। अवलोकन अवलोकन करके हम उसको क्या करेंगे, सुनेंगे, है ना। तो जब हम अवलोकन करके उसको सुनेंगे तो फिर फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, विश्लेषण करेंगे, है ना। विश्लेषण करके फिर हम निर्णय लेंगे कि हाँ चलिए काम कर लिया जाए, है ना। तो सबसे पहले क्या होगा, अवलोकन करा हमने, फिर हमने उसको सुना, फिर हमने विश्लेषण करा, है ना, विश्ले विश्लेषण करा और फिर हमने निर्णय लिया कि हाँ चलो काम कर लिया जाए ये वाला, है ना, ये काम करना सही है। ये आपका आंसर हुआ। तो चलिए आंसर चेक करते हैं, आंसर आपका बी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की हम बात करते हैं। आइए फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन भी वो डेफिनेटली आता ही आता है एग्जाम में हर बार, है ना। देखिए आइए बात करते हैं क्वेश्चन की। देखो ऐसे क्वेश्चन में या तो आपका लॉजिक ऐसे चलेगा और या फिर आपका लॉजिक ऐसे चलेगा, है ना, ये आपको पता होना चाहिए। कोई भी इनमें से या तो लॉजिक राइट टू लेफ्ट या अप डाउन चलेगा, है ना। तो चलिए आइए बात करते हैं। देखिए जैसे कि आप देख सकते हैं, आप हम देखेंगे सबसे पहले इस वाली लाइन को देखते हैं। देखिए इस लाइन में आपको क्या दिख रहा है, आपको दिख रहा है वन फोर सेवन और ट्वेंटी सेवन, है ना, ऐसा कुछ आपको दिख रहा है। देखिए ये क्या हो रहा है, चार गुना सात, सात चौक अट्ठाईस हो गया फ्रेंड्स, है ना, सात चौक अट्ठाईस और उसमें से क्या कर दिया, माइनस वन कर दिया। तो माइनस वन करके क्या बन गया मेरा, सत्ताईस आ गया, है ना, ऐसे कर दिया। आइए अब ऐसे नेक्स्ट वाली हम देखते हैं। नेक्स्ट वाली का क्या हो गया, पाँच गुना आठ, पाँच गुना आठ यानी कि चालीस हो गया, आठ पंजे चालीस और माइनस दो, तो क्या आ गया फ्रेंड्स, अड़तीस हो गया, अड़तीस आ गया है ना। तो ऐसे ही इसमें करेंगे नेक्स्ट वाली में, नेक्स्ट वाली में क्या, नौ गुना छः, नौ छिक चौवन, है ना, नौ छिक चौवन माइनस तीन, तो क्या आ जाएगा आपका फ्रेंड्स, इक्यावन आपका आंसर बन जाएगा। इक्यावन आपका आंसर ऑप्शन नंबर बी, है ना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आंसर जानते हैं, ऑप्शन बी मेरा राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करते हैं, देखते हैं कि आपको तीन नंबर दिखाई दे रहे हैं और उसका कोई नंबर बनना है, फिर से आपको तीन नंबर, कोई नंबर बनना है और फिर से तीन नंबर, तो आपको बताना है कि क्या बनेगा। आइए बात करते हैं, देखें क्या हो रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं, देखिए आप देख सकते हैं, अगर मैं तीन को देखूँ और यहाँ पे गौर से देखता हूँ तो नौ है, फिर एक पच्चीस है, फिर छत्तीस है ना। तो क्या हो रहा है, तीन का स्क्वायर को क्या कहते हैं, नौ, है ना। पच्चीस का स्क्वायर कर देंगे तो क्या बनेगा, पच्चीस। छत्तीस का स्क्वायर कर देंगे तो क्या बनेगा, दो छः का स्क्वायर करेंगे तो बनेगा छत्तीस, है ना। तो ऐसे यहाँ पे हो रहा है, देखिए दो का स्क्वायर कर दूँ फ्रेंड्स तो क्या हो जाएगा, चार, है ना। चार का स्क्वायर करूँ तो क्या हो जाएगा, सोलह, और नौ का स्क्वायर करूँ तो इक्यासी, है ना। तो ये बन रहा है चार सोलह इक्यासी। तो ऐसे ही इसका करेंगे हम सात आठ और दस का। सात का स्क्वायर फ्रेंड्स क्या होता है, फोर्टी नाइन, आठ का स्क्वायर सिक्सटी फोर और टेन का स्क्वायर हंड्रेड। तो आपका आंसर ये रहा, कहाँ है, चार छियानवे सौ, ये आपका आंसर है डी। आइए आपका आंसर डी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की हम बात करते हैं।
यदि सफ़ेद को नीला कहा जाए और नीले को लाल कहा जाए और लाल को पीला कहा जाए, पीले को हरा कहा जाए, हरे को काला कहा जाए, काले को बैंगनी कहा जाए और बैंगनी को नारंगी कहा जाए तो मनुष्य के खून का रंग कैसा होता है? देखिए फ्रेंड, इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं। इसने कहा है कि मनुष्य के खून का रंग कैसा होता है, तो हमें पता है कि मनुष्य के जो खून का रंग है वो क्या है फ्रेंड्स, लाल है, लाल है। लेकिन अब हमें पता करना है कि लाल को इसने क्या कह दिया। देखिए जैसे कि आप ये लाइन पढ़ेंगे कि लाल को पीला कहा जाए, तो लाल को इसने क्या कहा है, पीला, तो हमारा आंसर क्या हुआ, पीला। तो वेरी इजी क्वेश्चन, आपका आंसर सी। आंसर जानते हैं, आंसर सी है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन 15 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 की बात की जाए फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं किसी निश्चित कूट भाषा में बैट को इसने क्या लिख दिया, वाई जेड जी लिख दिया, और सिख को हमें बताना है क्या लिखना है। देखिए फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं इसने बैट को क्या लिखा है, बैट को इसने क्या लिखा, वाई जेड और जी। देखिए इसने क्या किया, इसने कुछ नहीं किया, इसने अपोजिट लिख दिया है ना। बी का अपोजिट क्या होता है वाई, और ए का अपोजिट क्या होता है जेड है ना। ए का अपोजिट जेड होता है और टी का अपोजिट क्या होता है जी, है ना। अपोजिट देखना आप, वो ऐसे लिखना, ए से लेके एम तक ए बी सी डी लिखना, फिर एन से जेड तक लिखना। तो देखिए अपोजिट जो आएंगे वो ए जेड है ना, और बी का वो आएगा वाई। ऐसे ये इसने अपोजिट लिख दिया और कुछ नहीं किया। ऐसे हमें इसमें अपोजिट ढूंढने हैं सिक का, है ना। तो अगर हम सिक का अपोजिट की बात करते हैं, देखो आई एस आई सी के, है ना। अगर फ्रेंड्स मैं सिक के अपोजिट की बात करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि सिक का जो अपोजिट होगा, एस का जो अपोजिट होता है फ्रेंड्स वो एच होता है, और आई का अपोजिट जो होगा फ्रेंड्स वो आर होगा, और सी का अपोजिट जो होगा वो एक्स होगा, और के का जो अपोजिट होगा वो पी होगा, है ना फ्रेंड्स। ये आपको फ्रेंड्स पता होना चाहिए। तो हमारा आंसर क्या हुआ, H R X P, H R X P, यानी कि राइट आंसर सी। आइए जो राइट आंसर हमारा सी है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 की हम बात करते हैं। अजय अपने घर से 15 किलोमीटर पश्चिम की ओर गया, यानी कि मान लीजिए अजय का घर है तो ये पश्चिम की ओर गया पहले 15 किलोमीटर। वह बाएं मुड़ा और 20 किलोमीटर चला, यानी कि वह यहाँ से बाएं मुड़ेगा तो उसका बाएं कहाँ होगा फ्रेंड्स, यहाँ इधर होगा, और वो 20 किलोमीटर चला, 20 किलोमीटर चला। वह पूरब की ओर मुड़ा, वह पूरब की ओर मुड़ेगा और 25 किलोमीटर चलेगा। तो पूरब की ओर मुड़ा और 25 किलोमीटर चलेगा, तो फ्रेंड देखिए ये देख सकते हैं आप, 15 तो आपका यहीं तक हो गया और फिर आगे 5 है ना, तो 15 तो ये यहाँ तक ही हो गया, 25 चला है ना टोटल, 25 चला है तो सॉरी 10, तो आपका 10 यहाँ तक हो जाएगा ना, तो 15 और 10 25 हो गया, तो 10 यहाँ तक हो गया, टोटल 25 हो गया है ना, 25 किलोमीटर चला। आखिर में वह बाएं मुड़ा और 20 किलोमीटर चला, यानी कि बाएं मुड़ा फिर से ऊपर की ओर मुड़ा और 20 चला, यानी कि ये भी 20 था तो ये भी 20 होगा, यानी कि इतने इतना बराबर होगा, बिल्कुल बराबर आ जाएगा हाँ।
बाएं मुड़ा, बीस किलोमीटर चला। अब वह अपने घर से कितनी दूर है, अब वह अपने घर से कितनी दूर है, तो फ्रेंड्स आपको बताना है, जैसे कि आपको ये दिख रहा है कि ये तो इतना पंद्रह ही है ही, तो उसका घर ये रहा, अब वो यहाँ पे खड़ा है, लेकिन तो अब तो ये दूरी कितनी है, दस है, तो ये भी दूरी कितनी होगी, दस होगी। तो अपने घर से वो दस किलोमीटर की दूरी पर है जो कि पूरब साइड में है। चलिए फ्रेंड्स हमारा आंसर क्या होगा, दस किलोमीटर, यानी कि option number D, option number D हमारा राइट आंसर है, दस किलोमीटर है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन की बात करते हैं। फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन है कि डॉटर को इन्होंने क्या लिख दिया, ये लिख दिया है, तो हमें एप्टीट्यूड को बताना है क्या लिखना है। देखिए फ्रेंड्स ऐसे भी क्वेश्चन काफ़ी आ जाते हैं वहाँ पे, दो तीन क्वेश्चन आपको फ्री के तीन चार नंबर आप आराम से मिल जाएंगे। देखो उन्होंने क्या किया है, डॉटर को इन्होंने कुछ नहीं किया, जैसे कि आप देख सकते हैं D A U G H T E R. देखिए फ्रेंड्स इन्होंने कुछ ज़्यादा कुछ खास नहीं किया है। देखो इन्होंने क्या किया है, डॉटर है ना ये D A U G H, देखो D A U G H इन्होंने क्या कर दिया, लास्ट में लिख दिया है ना, तो ये D A U G H इन्होंने क्या कर दिया, लास्ट में लिख दिया यहाँ पर, और ये T E R, T E R इन्होंने क्या शुरू में कर दिया है ना, यानी कि लास्ट के जो तीन वर्ड हैं वो उन्होंने शुरू में लिख दिए, और जो स्टार्टिंग के फोर, अ, पांच वर्ड है वो उन्होंने लास्ट में लिख दिया है ना। तो ऐसे हमें करना है। अब लास्ट एप्टीट्यूड है ना, तो लास्ट के जो तीन वर्ड हैं आपको स्टार्टिंग में लिखने हैं। तो स्टार्टिंग में आप कहाँ देख सकते हो, U D E, U D E कहाँ रहा है फ्रेंड्स, ऑप्शन बी में, और कहीं है ही नहीं आपको दिख रहा है ना, तो ऐसे जल्दी से मार्क कर सकते हैं। तो लास्ट के तीन वर्ड स्टार्टिंग में और बाद के जो भी हैं वो बाद में है ना। तो आपका right answer B, right answer हमारा बी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन की बात करते हैं। फ्रेंड क्वेश्चन नंबर एटीन आप देख सकते हैं कि पिक को इन्होंने ये लिख दिया है और फ्लैट को हमें क्या लिखना है। आइए देखते हैं कि क्या रिलेशन इसमें हो रहा है। देखिए अगर मैं पिक की बात करूं फ्रेंड्स, आपको सबसे पहले वर्ड गिनने हैं। फ्रेंड्स सबसे पहले आपको वर्ड गिननी है। पिक में कितने हैं, one two three four, four word हैं, और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि one two three four five six seven eight, eight word है, यानी कि चार, इसके चार वर्ड इसके आठ वर्ड के बराबर हैं, यानी कि इसका एक वर्ड इसके दो वर्ड के बराबर है, है ना। आप देखिए क्या लॉजिक इसमें चल रहा होगा, ये जानते हैं। देखिए अगर मैं बात करता हूँ पिक की, पी आई सी और के, तो अगर मैं देखूँ कि क्यू ओ क्यू, ओ क्यों, क्योंकि इसका एक वर्ड इसके दो वर्ड के बराबर है, एच जे और बी डी और जे के। तो देखिए फ्रेंड्स क्या लॉजिक चल रहा है, केवल O O P Q H I J B C D J K, J K L, J K L है ना, एल है यहाँ पे लास्ट में, तो जे के एल, ये लॉजिक चल रहा है ना, कोई ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, है ना। तो ऐसे हम देखेंगे कि फ्लैट में क्या होगा, फ्लैट, तो फ्लैट में भी हम ये लॉजिक लगा देंगे सीधा, है ना। तो क्या होगा, E E F G ई एफ़ जी है ना, के के एल एम है ना, तो क्या होगा जेड ए बी है ना एस टी यू। तो हमारा आंसर क्या बना फ्रेंड्स, ये रहा, तो हमारा आंसर बना ये, ये यू है। देखो ई जी के, ई जी के M Z B S S U, E G K M B S U, E G K M B S U, आपका आंसर वन। तो आपका आंसर ए है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 की बात करते हैं। ये फ्रेंड्स फिर से एक सीरीज़ है, अब है आपकी missing number series. Missing number series काफ़ी ईजी होती है रॉन्ग नंबर सीरीज़ के कंपेयर टू, है ना। तो चलिए आइए बात करते हैं हमारी सीरीज़ क्या है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि बीच में अगर मैं गैप की बात करता हूँ फ्रेंड्स, है ना, अगर गैप की बात की जाए तो आप देख सकते हैं कि अगर मैं 50 और 32 के बीच की गैप की बात करूँ फ्रेंड्स, तो आप देख रहे हैं कि आपको 22 का गैप फ्रेंड्स देखने को मिल रहा है। आइए सीरीज़ लिख देते हैं, दो आठ अट्ठारह बत्तीस और पचास, और नेक्स्ट हमें बताना है क्या। फ्रेंड्स अगर मैं गैप की बात करता हूँ तो आपको देख सकते हैं कि यहाँ पे छः का गैप फ्रेंड्स आ रहा है। और यहाँ पे फ्रेंड्स बात की बात करूँ तो यहाँ पे क्या आ रहा है, दस का गैप आपको देखने को मिल रहा है। और फ्रेंड्स अगर मैं यहाँ पे गैप की बात करता हूँ तो आपको यहाँ फ्रेंड्स चौदह का गैप देखने को मिल रहा है। और फ्रेंड्स अगर मैं यहाँ गैप की बात करता हूँ तो यहाँ पे अट्ठारह का गैप देखने को मिल रहा है। और फ्रेंड्स यहाँ पे अगर मैं गैप की बात करूँ, अब कैसे क्या कैसे पता करेंगे, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या चार का गैप, फिर से चार का गैप, फिर से चार का गैप, यहाँ पे फिर से क्या होगा चार का गैप होगा, चार प्लस अट्ठारह यानी कि बाईस का गैप यहाँ हो जाएगा, और बाईस प्लस पचास यानी कि सेवेंटी टू आपका आंसर आ जाएगा। तो आपका राइट आंसर बी सेवेंटी टू। आगे बढ़ते हैं, आंसर जानते हैं, आपका आंसर बी है, सेवेंटी टू है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की बात करते हैं। फिर से आपका मिसिंग नंबर सीरीज आ गया फ्रेंड्स। आइए देखते हैं क्या हो रहा है। देखिए फ्रेंड्स आपकी सीरीज़ है पाँच ग्यारह तेईस फोर्टी सेवन एंड नाइन्टी फाइव और क्वेश्चन मार्क। देखिए फ्रेंड्स आप अगर गैप की बात करें, देखिए गैप की बात करते हैं हम तो यहाँ पे छः का गैप फ्रेंड्स आपको देखने को मिल रहा है। अगर यहाँ पे गैप की बात करूँ तो आपको बारह का यानी कि क्या हो रहा है, छः का दुगना हो गया सीधा। और अगर मैं यहाँ पे गैप की बात करूँ तो आपको ट्वेंटी फोर का गैप देखने को मिल रहा है, यानी कि बारह का दुगना है ना। और अगर यहाँ पे गैप की बात करता हूँ तो फ्रेंड्स आपको फोर्टी एट यानी कि चौबीस का दुगना, यानी कि यहाँ आगे क्या आगे क्या आएगा, आगे आएगा फोर्टी एट का दुगना यानी कि नाइन्टी सिक्स का गैप है ना। तो नाइन्टी सिक्स प्लस नाइन्टी फाइव आपका फ्रेंड्स क्या हो गया, वन नाइन्टी वन आंसर है ना। वेरी इजी क्वेश्चन, तो आपका आंसर है डी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 की बात करते हैं। देखिए फ्रेंड्स काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, आइए देखते हैं कैसा होगा। देखिए फ्रेंड्स आपको दिख रहा है कि ऊपर ऊपर भी एक संख्या है, नीचे भी और बीच में भी, ऐसे ही यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे, तो हमें ऊपर भी है नीचे भी है, तो बीच में बताना है कि क्या आएगा। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं। देखिए आप जैसे देख सकते हैं कि 528 फ्रेंड्स अगर मैं 528 में से 412 को माइनस कर दूँ तो आप देख सकते हैं क्या आएगा, आठ में से दो गया यानी कि छः, दो में से एक गया एक और पाँच में से चार गया एक, यानी कि 116, यानी कि जो आ रहा है क्या डिफरेंस आपको करना है। तो अगर मैं 915 में से तीन सौ चौंसठ के माइनस कर देता हूँ, यानी कि पाँच में से एक गया चार, है ना। हाँ, यहाँ पे एक हासिल लेंगे तो क्या हो जाएगा, ग्यारह, ग्यारह में से छः गए पाँच और आठ में से तीन गया पाँच, है ना, यानी कि पाँच सौ इक्यावन। ऐसे यहाँ पे फ्रेंड्स आपको बस ओनली माइनस करना है। तो सात सौ पच्चीस में से आपको पाँच सौ चौबीस फ्रेंड्स माइनस करना है, यानी पाँच में से चार गया एक, दो में से दो गया जीरो और सात में पाँच गया दो, यानी कि आपका आंसर दो सौ एक। आगे बढ़ते हैं next question, question number twenty two की बात करते हैं। देखिए फ्रेंड्स क्या है, सार्थक क्रम दर्शाइए। सार्थक क्रम दर्शाना है तो सबसे बड़ा आप देखते हैं कि क्या है इसमें। सबसे बड़ा अगर हम देखते हैं चार ऑप्शन में से देश है, तो हमारे सबसे पहले आएगा देश, यानी कि जो सबसे बड़ी चीज़ है देश। देश के अंदर फिर फ्रेंड्स क्या होगा सबसे बड़ा, सबसे बड़ा होगा फिर आपका जंगल, जंगल होगा। जंगल में फिर आपके क्या होंगे, पेड़ होंगे, पेड़ पे क्या होगी, लकड़ी होगी, लकड़ी से क्या बनेगा, फर्नीचर। तो सबसे पहले आपका हो गया देश, फिर आपका हो गया देश, फिर हो गया आपका जंगल, और फिर हो गया आपका पेड़, और पेड़ के बाद आपकी लकड़ी, लकड़ी से आपने क्या बनाया, फर्नीचर। तो आपका राइट आंसर ए। आइए right answer A. Next question, question number twenty third. Twenty third की फ्रेंड्स बात करते हैं। एक लड़के की ओर इशारा करते हुए वीणा ने कहा, वह मेरे दादा के इकलौते पुत्र का लड़का है। वह लड़का वीणा से किस प्रकार संबंधित है। देखिए फ्रेंड्स, यह है वीणा। अगर ये वीणा है तो इसने एक लड़के की तरफ इशारा करते हुए कहा, वीणा ने इस लड़के की तरफ इशारा करते हुए कहा कि ये लड़का मेरे दादा का, यानी कि वीणा के दादा का इकलौता पुत्र का, वीणा के दादा ये रहे, वीणा के दादा के इकलौते पुत्र का लड़का, यानी कि वीणा के दादा का इकलौता पुत्र कौन, वीणा के पापा। तो वीणा के पापा का इकलौता पुत्र है ये, है ना, और वीणा के पापा है तो ये क्या हुआ, फिर वीणा का भाई हुआ, है ना। तो अपने भाई की फ्रेंड्स बात कर रही है। आपका राइट आंसर है बी। आइए आगे बढ़ते हैं, next question, question number twenty four की बात करते हैं। देखिए फ्रेंड्स क्या करना है, कौन सी आकृति वकील, महिला और डॉक्टर के बीच संबंध दर्शा रही है। देखिए फ्रेंड्स, वकील एक क्या है, पेशा है, है ना, महिला है, और डॉक्टर क्या है, एक पेशा है। तो कोई भी आदमी एक ही पेशा करेगा, है ना, दो पेशा नहीं कर सकता कोई भी एक आदमी, है ना। तो ये आपको याद रखना है, ऐसे ये क्वेश्चन होते हैं। देखिए कोई महिला है, महिला क्या होगी, या तो वो वकील होगी, है ना, या फिर वो डॉक्टर होगी, और या फिर वो क्या होगी, महिला होगी, है ना। महिला तीन चीज़ हो सकती हैं, या तो वो डॉक्टर होगी या फिर वो वकील होगी, है ना। तो कोई भी महिला, कुछ महिला तो वकील होंगी, वकील हो सकती हैं, और कुछ महिलाएँ डॉक्टर हो सकती हैं, है ना, और कुछ महिला महिलाएं होंगी। तो आपका ऑप्शन डी, है ना, जैसे कि आप देख सकते हैं। ऐसा नहीं होगा कि वही महिला डॉक्टर हो जाए, वही महिला वो वकील हो जाए, ऐसा नहीं हो सकता, है ना, ऐसा भी नहीं हो सकता। और ऐसा भी नहीं हो सकता कि खाली महिला महिला ही रहे, ऐसा भी नहीं हो सकता, है ना, और दोनों ही हो जाए, ये भी नहीं हो सकता। तो चलिए आपका आंसर हुआ डी। आगे बढ़ते हैं next question, question number twenty five, यानी कि जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, उसकी बात करते हैं। लास्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि रचित उत्तर की ओर चलना शुरू करता है, उत्तर की ओर चलाते हैं रचित को। आइए रचित उत्तर की ओर चलना शुरू करता है पंद्रह मीटर चलने के बाद वह दक्षिण की ओर मुड़ जाता है फ्रेंड्स, है ना, मुड़ता है और बीस मीटर चलता है। देखिए रचित उत्तर की ओर पंद्रह मीटर चलता है और फिर वह दक्षिण की ओर मुड़ता है, यानी कि फिर से वो उल्टा मुड़ गया फ्रेंड्स, और बीस मीटर चला, यानी कि वापस मुड़ के आया यहाँ पे पंद्रह और फिर आगे जब टोटल बीस चला यानी कि पाँच और चला ओनली, है ना। फिर वह पूरब की ओर मुड़ जाता है, यहाँ से अब वो पूरब की ओर मुड़ेगा और दस मीटर चलता है, पूरब की ओर मुड़ के वो यहाँ से दस मीटर चलता है। वह फिर वह पाँच मीटर उत्तर की ओर चलता है, पाँच मीटर उत्तर की ओर फ्रेंड्स अब चलेगा तो ऊपर यहाँ पे इतना चलेगा पाँच मीटर। वह अपने प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में और कितनी दूरी पर है, अपने प्रारंभिक स्थान से ये रहा उसका और वो इतनी दूर है, यानी कि ये दस तो ये भी दस और कहाँ है पूरब साइड में, यानी कि दस मीटर पे पूरब साइड में है। तो ये था आपका, आइए आंसर जानते हैं डी। तो फ्रेंड्स ये था आपका REASONING का सेक्शन जो कि आपका पार्ट वन था, जिसके हम 25 क्वेश्चन REASONING के फ्रेंड्स कर चुके हैं। और कल हम आपके पार्ट सेकंड में फिर से नेक्स्ट 25 क्वेश्चन कवर करेंगे REASONING के ही, जो कि हम 2019 के बीएड में जो आए पूछे गए थे उनके क्वेश्चन कर रहे हैं। तो आपके कल 50 क्वेश्चन REASONING के फ्रेंड्स पूरे हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और हाँ, बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए फ्रेंड्स, ताकि आपको नोटिफिकेशन बिल्कुल अच्छे से मिलते रहें और आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो। और फ्रेंड्स अगर आप बीएड फर्स्ट ईयर में भी हैं तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको बीएड फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर से रिलेटेड एग्जाम का साथ हम इस, इस चैनल पर कराने वाले हैं, क्योंकि यह है Teacher's Solution। तो ये चैनल जो है ओनली बीएड स्पेशल के लिए बनाया गया है, जो कि टीचर्स के तैयारी कर रहे हैं सब स्टूडेंट, यानी कि आप यूपी टेट वगैरह भी ले लेते हैं तो उनके भी यहाँ पे कराने जाएंगे, और CTET भी हम कराने वाले हैं फ्रेंड्स, और KVS के भी हम तैयारी फ्रेंड्स कराने वाले हैं। तो सारा टीचर्स का सॉल्यूशन आपको इसमें मिलेगा। और फ्रेंड्स आपकी अगर बीएड, बीएड 2021 से कोई भी क्वेरी है एग्जाम से रिलेटेड, काउंसलिंग से रिलेटेड, फॉर्म से रिलेटेड, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, आपको सबके आंसर आपको मिल जाएंगे, आपको इधर उधर भटकने नहीं है। तो फ्रेंड्स अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में पार्ट सेकंड के साथ। तब तक के लिए थैंक्स, नमस्ते, बाय बाय, जय हिंद, खुश रहिए और अपना ध्यान रखिए। Thank you.